Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ALBENDAZOLE MEDICINE के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक यूज़ के बारे में और करेंगे डिटेल फार्माकोलॉजिकल स्टडी और जानेंगे उसके मैकेनिज्म क्या होती है, डोजेस क्या होते हैं, कॉन्ट्रा इंडिकेशंस एंड SIDE EFFECTS वगैरह को हम जानेंगे डिटेल में। फिर सीखेंगे कि ALBENDAZOLE के कौन से अलग अलग डोजेस फॉर्म होते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ALBENDAZOLE के टैबलेट्स अवेलेबल है कि जिसकी स्ट्रेंथ है 400 मिलीग्राम और साथों साथ उसका सस्पेंशन भी अवेलेबल होता है। तो किस तरह से उसको यूज़ किया जाता है सभी को सीखते हैं ये वीडियो लेक्चर में। EXPERT LECTURE BY AMAR SIR, ASSISTANT PROFESSOR and FOUNDER OF PHARMAROCKS. Thank you for be in 1 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series, video lecture PHARMAROCKS के मोबाइल ऐप के ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड ऐप है तो डाउनलोड कर सकते हैं Android application Google Play Store पर से। अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी उसको डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब समझिए ALBENDAZOLE के बारे में। तो ALBENDAZOLE इज़ एन एंथेलमिंटिक और एंटी वॉर्म मेडिकेशन। तो ये होगा सबसे पहले ये मेडिकेशन का फार्माकोलॉजिकल क्लास कि ALBENDAZOLE जो है एंथेलमिंटिक या फिर एंटी वॉर्म मेडिकेशन कही जाती है। It work by killing the worms that cause the infection and stop the infection from spreading. की जैसे आप यहाँ पे डायग्राम में देख रहे हैं कि ये जो वॉर्म्स जो आप देख रहे हैं, तो ये वाले जो वॉर्म्स होते हैं ऐसे कि जिसको किल करने का काम करते हैं ये मेडिकेशन, और उनको आपकी बॉडी में से जो है वो बाहर निकालते हैं, जिसके कारण उनका जो इन्फेक्शन है वो आगे बॉडी के अंदर स्प्रेड नहीं होता। मतलब कि जो इन्फेक्शन को स्प्रेड होने से रोकते हैं, साथों साथ जो ग्रोथ होती है ये वॉर्म्स की उसको भी ये इनहिबिट कर देते हैं। So ALBENDAZOLE is use to treat the certain infection cause by the worm such as the tapeworm like dog and pork tapeworm. तो सिंपली ये जो भी अलग-अलग वॉर्म होते हैं कि जिसको हम हिंदी में कृमि कहते हैं, तो ये जो कृमि होते हैं कि जिसको वॉर्म्स कहा जाता है, उसको आपकी बॉडी में से एक्सपेल आउट करवाने के लिए, उनको किल करने के लिए और उनसे हुआ जो इन्फेक्शन को आगे स्प्रेड होने से रोकने के लिए ये ALBENDAZOLE MEDICINE जो है वो यूज़ किए जाती है। तो आपको अब समझना है कि एंथेलमिंटिक्स क्या है, कि जिसको कृमिनाशक दवा कही जाती है, कि ये जो हेलमिन्थ्स होते हैं कि जो इस टाइप के आपके इंटेस्टाइन वगैरह में स्पेशली देखे जाते हैं। तो ये हेलमिन्थ्स के कारण जो अलग अलग डिसीज़ होती है उसको कहा जाता है वॉर्म इन्फेक्शन। तो एंथेलमेंटिक और anthelmintics are a group of anti parasitic drug that expel parasitic worms, कि जिसको हेलमिन्थ्स कहते हैं, and other internal parasite from the body, either stunning और killing them and without causing significant damage to the host. कि ये जो होस्ट बॉडी है तो ये क्या करते हैं कि ये जो होस्ट बॉडी में से सभी न्यूट्रिशंस वगैरह को लेके अपना ग्रोथ करते हैं। कि ये जो आपके इंटेस्टाइन के अंदर है और स्पेशली समझो कि ये कॉलोन के अंदर आपके ये हेलमिन्थ्स वगैरह प्रेजेंट है। तो ये हेलमिंथ क्या करेगा कि ये वाला जो पूरा एक हेलमिंथ आप देख सकते हैं कि जो काफ़ी लंबा है, पूरी चेन उसकी आप देख सकते हैं ये हेलमिंथ की। तो ये हेलमिंथ क्या करेगा कि आपके जो इंटेस्टाइन के जो वॉल होते हैं उसी में से न्यूट्रिशंस वगैरह लेके अपना जो है वो ग्रोथ करता है। सो जब इसको किल करने के लिए या फिर उसको आपकी बॉडी में से बाहर निकालने के लिए जो मेडिकेशंस को यूज़ किया जाता है उसको कहा जाता है कृमिनाशक और इंग्लिश में हम उसको कहते हैं एंथेलमिंटिक ड्रग। तो अल्बेंडाजोल भी एक टाइप का एंथेलमिंटिक मेडिसिन है। सो वॉर्म इन्फेक्शन आपको कैसे होते हैं, तो infection due to the helminth and parasitic worm call a worm infection और हेलमिंथ डिसीज। जैसे कि आप यहाँ पे साइड में डायग्राम के अंदर देखें कि जो ऐसे अलग अलग टैप फॉर्म होते हैं, फिर राउंड वॉर्म्स होते हैं, हुक वॉर्म्स होते हैं कि जो हुक जैसे शेप में होते हैं, ये वीप वॉर्म आप देख सकते हैं, जियार्डिया है, कोकाइडिया है। तो ऐसे बहुत सारे अलग अलग जो वॉर्म्स होते हैं, वॉर्म के कारण जो होने वाला इन्फेक्शन है उसको वॉर्म इन्फेक्शन या फिर पैरासाइटिक इन्फेक्शन भी कहा जाता है। So you may become infected with various worms by following way. कौन से अलग अलग तरीके से आपको ये वॉर्म इन्फेक्शन हो सकता है? तो सबसे पहले है कॉन्टामिनेटेड फूड, कि फूड जो आप खा रहे हैं वो समझो कि कॉन्टामिनेटेड है, उसके अंदर हुक वॉर्म का कॉन्टामिनेशन है या फिर राउंड वॉर्म है, टैप वॉर्म, जैसे जो अलग अलग हेलमिंथ से, वॉर्म से, पैरासाइट्स जो कहते हैं उसके कंटेनिंग फूड है जिसका कॉन्टामिनेशन हुआ है आपके फूड के अंदर, तो उसके कारण आपकी आगे जाके आपको वॉर्म इन्फेक्शन हो सकता है। फिर दूसरा सबसे बड़ा रीज़न है कॉन्टामिनेटेड वाटर। क्या आप ऐसा पानी पीते हैं कि जिसके अंदर ये हेलमिन्थ्स वगैरह प्रेजेंट थे, तो उसके कारण भी आपको ये वार्म इन्फेक्शन हो सकता है। और तीसरा reason lack of personal hygiene, कि आप पर्सनल हाइजीन नहीं रखते तो भी उसके कारण जो है वो आपको ये वार्म इन्फेक्शन हो सकता है। तो ये तीन सबसे बड़े कारण है वार्म इन्फेक्शन होने के लिए। तो अब समझिए अल्बेंडाजोल के बारे में। तो it is subsequently introduce alternative to mebendazole. कि ये जो मेबेंडाजोल थे तो वो भी एंथेलमेंटिक मेडिसिन ही भी है, बट उसका एक जो अल्टरनेटिव ऑप्शन है या फिर दोनों एक दूसरे के अल्टरनेटिव बनते हैं कि जिन पेशेंट्स को अल्बेंडाजोल सूट नहीं होता उनको मेबेंडाजोल से ट्रीट किया जाता है, और जिनको मेबेंडाजोल से ठीक नहीं होता तो फिर उनको जो है वो अल्बेंडाजोल दी जाती है। तो दोनों एक दूसरे के हम अल्टरनेटिव भी कह सकते हैं। And it retain the broad spectrum activity and excellent tolerability. उसका टॉलरेंस कैपेसिटी भी अच्छा है, एज वेल एज जो स्पेक्ट्रम एक्टिविटी का है, तो स्पेक्ट्रम एक्टिविटी ब्रॉड है, उसका मतलब ये है कि नंबर ऑफ वॉर्म्स के सामने उसकी इफेक्टिवनेस जो है वो देखने को मिलती है। जैसे हमने अभी प्रीवियस स्लाइड में देखा कि जो अलग अलग टाइप के जो वॉर्म्स थे, ये सभी वॉर्म्स के सामने अल्बेंडाजोल अपनी प्रॉपर फार्माकोलॉजिकल एक्शन देती है और उसकी इफेक्टिवनेस भी काफ़ी अच्छी मिलती है। Albendazole has the advantage of single dose administration in many infections, कि जितने भी अलग अलग इन्फेक्शंस होते हैं वॉर्म्स के कारण, तो इसका एडवांटेज ये है कि सिर्फ सिंगल DOSE से ही आप जो है उसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं, जिसके कारण इसके जो कंटेनर्स होते हैं उसमें भी यूजुअली एक ही टैबलेट जो है वो दी जाती है और उसको जो है वो पेशेंट को दिया जाता है। And best alternative to the mebendazole, कि समझो कि पेशेंट मेबेंडाजोल से ठीक नहीं हो रहे तो उसको आप अल्टरनेटिव के तौर पे अल्बेंडाजोल दे सकते हैं, और अल्बेंडाजोल से समझो कि किसी को ठीक नहीं हो रहा तो उसके लिए फिर मेबेंडाजोल का ऑप्शन। तो दोनों एक दूसरे के हम कहें तो सब्सटीट्यूशंस बनते कि मेबेंडाजोल एंड अल्बेंडाजोल दोनों एक दूसरे के सब्सटीट्यूशंस हम कह सकते हैं मेडिकेशंस के अंदर कि जो एंथेलमेंटिक क्लास के मेडिकेशन कहे जाते हैं। तो अल्बेंडाजोल के अब समझते हैं कि कौन से अलग अलग डोजेस फॉर्म होते हैं। तो अल्बेंडाजोल के tablet as per the Indian pharmacopoeia के स्टैंडर्ड 400 मिलीग्राम का ये टैबलेट आप देख सकते हैं, वो डिज़ाइन करता है। आपने देखा कि ये कैडिला फार्मास्यूटिकल्स उसको मैन्युफैक्चर करती है। उसके अलावा आप यहाँ पे जीएस का, का प्रोडक्ट देख सकते हैं, ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन का, कि जो चीवेबल टैबलेट है, कि जैसे कोई च्यूइंग गम आप खाते हैं उसी तरह से ये चीवेबल टैबलेट को आपके माउथ के अंदर रखना होता है और उसको सिर्फ चबाना ही होता है, उसको स्वेलो नहीं करना होता। तो उसकी भी स्ट्रेंथ आप देख सकते हैं 400 मिलीग्राम का ये सिंगल DOSE टैबलेट है कि एक ही DOSE लेना है, इसलिए देखो यहाँ पे लिखा है वन DOSE. फिर दूसरा डोजेस फॉर्म आप देखो तो अल्बेंडाजोल के ओरल सस्पेंशन अवेलेबल है as per Indian pharmacopoeia standards, और उसके अंदर माइक्रोनाइज अल्बेंडाजोल रहेगा और ये भी सिंगल DOSE पैक है कि एक ही टाइम में आपको 10 एम एल का ये जो कंटेंट होता है उसके अंदर प्रिस्क्रिप्शन बेस रहता है। आर एक्स देखो सभी के ऊपर आर एक्स आपको लिखा हुआ देखने को मिलेगा, तो प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन रहती है। फिर ये एक और ब्रांड देख सकते हैं कि जो मैनकाइंड उसको मैन्युफैक्चर करता है, तो उसमें भी माइक्रोनाइज अल्बेंडाजोल और सस्पेंशन ऑफ ए अल्बेंडाजोल, ये भी आर एक्स ओनली। फिर आप एक और चीज़ नोटिस करो कि यहाँ पे उसके कंटेनर के ऊपर ये रेड लाइन जो है वो आपको देखने को मिलेगी कि ये जो रेड लाइन जो आप देख सकते हैं कि चाहे उसका सस्पेंशन है या फिर उसके टैबलेट्स के जो मेन कंटेनर है, मेन जो बॉक्स होता है उसके ऊपर भी ये रेड लाइन होती है कि जो इंडिकेट करती है कि ये प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है और उसका सेल्फ मेडिकेशन करना डेंजरस होता है। तो प्रॉपर हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स के डायरेक्शन के साथ ही आपको ये अल्बेंडाजोल वगैरह यूज़ करने हैं। ऐसा क्यों? बिकॉज आगे उसके आप SIDE EFFECTS भी पढ़ो, पढ़ने वाले हैं सेम लेक्चर के अंदर, तो उसके अंदर आप जानेंगे कि उसके कौन से अलग अलग डेंजरस SIDE EFFECTS हैं। तो अल्बेंडाजोल के टैबलेट्स को हम समझे तो take it without with और without food and preferably at a fix time. कोई भी फिक्स टाइम होता है कि लाइक मॉर्निंग तो फिर मॉर्निंग में ले सकते हैं आप, नाइट तो फिर नाइट में या फिर आफ्टरनून। प्रॉपर जो फिक्स टाइम आपको कहा है हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स ने, उसके अकॉर्डिंगली आप कोई फिक्स टाइम पे लीजिए। विथ और विदाउट फूड दोनों समय पे ले सकते हैं, ऐसा कोई नहीं है कि आप बिना खाना खाए या फिर खाना खाने के बाद लीजिए। विथ और without food you can take this medication. और single dose is enough to treat. Albendazole का जो सिंगल DOSE होता है, कैसे लिए देखो सिर्फ वन DOSE यहाँ पे दिया है और अल्बेंडाजोल की जो टैबलेट्स है 400 मिलीग्राम की जो स्ट्रेंथ होती है उसका सिंगल DOSE इनफ रहता है। कुछ बार आप देखोगे 200 मिलीग्राम्स के होते हैं तो उसको उसके कंटेनर के अंदर आपको दो टैबलेट्स देखेगी कि जो आप प्रॉपरली टाइम इंटरवल के अकॉर्डिंग टू देते लेते हैं कि एक टैबलेट समझो कि आप मंडे को लेते हैं तो उसके दो या तीन दिन बाद आप ट्यूसडे या फिर फ्राइडे को दूसरा टैबलेट जो है वो ले सकते हैं। और तो दूसरा सॉरी थर्सडे या फिर फ्राइडे को जो है आप सेकंड टैबलेट ले सकते हैं कि एक टैबलेट समझो कि आपने 200 मिलीग्राम की यहाँ पे बात हो रही है कि 200 मिलीग्राम का एक टैबलेट मंडे को लेते हैं तो दूसरा टैबलेट आप जो है वो लीजिए थर्सडे को। तो ये खास ध्यान रखना है कि जब टैबलेट की स्ट्रेंथ कितनी है, 200 मिलीग्राम है तो वीक में दो बार ले सकते हैं और समझो कि 400 मिलीग्राम का है तो once a week that is a enough, because ये सिंगल DOSE इनफ रहता है ये मेडिकेशन का, only one tablet per week की जो समझो कि 400 मिलीग्राम की है। तो ये खास ध्यान रखो, अच्छे से समझने हैं सभी पॉइंट्स आपको आगे समझिए। डोंट यूज़ इन ओवरडोज, कि ऐसा नहीं कि रोज़ आप एक टैबलेट लेते हैं, ऐसा नहीं, नहीं करना। Only one tablet per week, एक, एक टैबलेट एक वीक में ही लेनी है 400 मिलीग्राम के, उसका ओवरडोज जो है वो आपको नहीं करना है। Don't use in overdose. और chewable tablet use like a chewing gum, do not swallow. फिर ये डायरेक्शन खास जरूरी है कि समझो कि आपको ये वाला चीवेबल टैबलेट दिया, बिकॉज ये ऊपर वाला जो अल्बेंडाजोल है वो पेशेंट स्वेलो कर सकता है, बट ये नीचे जो बनाई हुई है चीवेबल टैबलेट उसको सिर्फ आपको चबाना होता है कि जैसे आप च्यूइंग गम खाते हैं तो chewable tablets use like a chewing gum, do not swallow. तो ये डायरेक्शन आप खास ध्यान रखिए कि जो यहाँ पे मैं हाईलाइट कर रहा हूँ आपके लिए। And use as per the direction of physician, because ये आर एक्स ओनली है, प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन, इसे प्रॉपर डायरेक्शन के साथ ही उसको यूज़ करना रहेगा। फिर अल्बेंडाजोल के जो सस्पेंशन हम देखें तो oral suspension should be use in the dose and duration as advice and direction of the physician की जो भी आपके डायरेक्शन देते हैं आपके फिजिशियन तो उसके अकॉर्डिंग टू आपको यूज़ करना होता है। सिंगल DOSE पैक रहता है, मतलब कि एक बार समझो कि ये सस्पेंशन की बॉटल आप ओपन करते हैं तो उसको एक ही टाइम में यूज़ कर लेना है, उसको आपको रखना नहीं है, एक ही टाइम में सिंगल DOSE ये रहता है। इसीलिए देखो पैकिंग के ऊपर भी लिखा है कि सिंगल DOSE पैक, और देखो 10 एम एल में ही रहेगा तो 10 एम एल या फिर उसमें से समझो कि आपको सिर्फ 5 या 6 एम एल लेना है तो भी एक ही टाइम उसको यूज़ करना है। Take it with और without food, preferably at the fix time. Use it, usually it is available as a single dose, कि जैसे मैंने ऑलरेडी आपको समझाया कि यूजुअली ये सिंगल DOSE के अंदर ही ये अवेलेबल होता है। And avoid the skipping any dose, कोई भी DOSE जो है वो स्किप ना करें। फिनिश द फुल कोर्स, कि जो भी आपको सिंगल DOSE कंटेनर दिया तो ऐसा नहीं कि आप 5 एम एल आज लेते हो और 5 एम एल 2-3 दिन के बाद लेने का आप ट्राई करोगे, तो ऐसा नहीं है। आपको जो फिनिश करना है पूरा कोर्स एक ही टाइम के अंदर, बिकॉज ये सिंगल DOSE कंटेनर रहता है। और समझते हैं अल्बेंडाजोल के बेसिक यूज़ के बारे में, उसके इंडिकेशंस के बारे में कि कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस में उसको प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो जो अलग अलग पैरासाइटिक वॉर्म्स कि जो वॉर्म इन्फेक्शन जो हम कहते हैं, जैसे कि राउंड वॉर्म का इन्फेक्शन है, hook worm, pin worm, thread worm, whip worm, paediatric giardiasis and intestinal coccidia. तो जो जियार्डिया के कारण होने वाला पीडियाट्रिक जियार्डियासिस के अंदर भी उसको यूज़ किया जाता है, एज वेल एज कोकाइडिया के कारण होने वाले इन्फेक्शन की जो यूजुअली आपके इंटेस्टाइन्स के अंदर होते हैं। तो और ये सभी वॉर्म इन्फेक्शन, ये सभी को ट्रीट करने के लिए अल्बेंडाजोल के जो टैबलेट है एज वेल एज उसके सस्पेंशन प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। और समझते हैं उसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की अल्बेंडाजोल जो है वो किस तरह से काम करता है। तो अल्बेंडाजोल जो हम कहें तो इनहिबिट करता है production of a microtubule by inhibit the beta tubulin के जैसे कोई भी ये वॉर्म्स होते हैं वो अपना ये माइक्रोट्यूब्यूल बनाते हैं, तो ये माइक्रोट्यूब्यूल बनाने के लिए ज़रूरत पड़ती है बीटा ट्यूबुलिन की। तो बीटा ट्यूबुलिन के साथ ये क्या करते हैं, बाइंड करते हैं एंड उसकी एक्टिविटी को जो है वो इनहिबिट करते हैं, थस इनहिबिटिंग इट्स पॉलीमराइजेशन और असेंबली इनटू माइक्रोट्यूब्यूल्स। ये जो ट्यूबुलिन के जो डाइमर्स है कि ये ट्यूबुलिन का डाइमर है, ये अलग अलग डाइमर्स, तो ये डाइमर एक दूसरे के साथ कंबाइन होके उसका पॉलीमर बनाते हैं। पॉलीमराइजेशन से पूरा माइक्रोट्यूब्यूल ये तैयार होता है कि जो ये आप डायग्राम में देख सकते हैं कि ये वाला माइक्रोट्यूब्यूल। अब ये माइक्रोट्यूब्यूल की ज़रूरत क्यों पड़ती है किसी भी वॉर्म्स को, तो ये समझ लीजिए कि microtubule have to support the cell structure and act as a pathway to allow movement of structure and molecules around the cell. तो सिंपली समझो, मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ कि समझो कि ये कोई सेल है, तो ये सेल के समझो कि मूवमेंट करवानी है, साथों ये सेल को समझो कि आपको सपोर्ट करना है उसके स्ट्रक्चर को, एज वेल एज उसके पाथवेज को अलो करना है मूवमेंट के लिए, and molecules around the cell के सेल के आसपास जो उसके ऑर्गेनल्स है, तो इसके लिए ज़रूरत पड़ती है ये माइक्रोट्यूब्यूल्स की। तो अगर समझो कि माइक्रोट्यूब्यूल्स का फॉर्मेशन हो जाता है तो आसानी से जो आपके वॉर्म्स है वो अपने जो सेल्स के लिए जो प्रॉपर उनको जो मटेरियल चाहिए डेवलपमेंट के लिए वो आसानी से वो डेवलप कर सकते हैं। बट समझो कि माइक्रोट्यूब्यूल का ही ग्रोथ आगे अटक जाता है कि अल्बेंडाजोल देने से क्या होता है कि अल्बेंडाजोल क्या करेगी, ये जो डाइमर जो यहाँ पे अटैच होके जो पूरा माइक्रोट्यूब्यूल बनाते हैं उसको बनाने नहीं देंगे। तो ये देखो ये डाइमर जो है वो पॉलीमर में से जो है वो सेपरेट हो रहे हैं, एज वेल एज नया डाइमर से अटैच होके पॉलीमराइजेशन जो है वो नहीं कर रहा। सो क्या हो जाता है, पॉलीमराइजेशन के प्रोसेस इनहिबिट हो जाते हैं कि जो ट्यूब्यूलिन के जो डाइमर्स होते हैं उनमें से ट्यूब्यूलिन के पॉलीमर्स बनने की जो प्रोसेस है वो यहाँ पे अटक जाती है, जिसके कारण ये वर्मीसाइड के तौर पे काम करेगा कि माइक्रोट्यूब्यूल का ही इनहिबिशन हो जाएगा, माइक्रोट्यूब्यूल ही नहीं बनेगी तो आगे जो सोर्स है कोई भी टाइप के एनर्जीज का, न्यूट्रिशंस का, वो ही बंद हो जाएगा ये हेलमिन्थ्स के लिए, और वो सभी के बिना कोई भी हेलमिन्थ जो है वो अपना सर्वाइवल नहीं कर पाता, और सर्वाइवल नहीं होगा तो मतलब वो आपकी बॉडी में से जो है वो एक्सपेल आउट हो जाएगा, और इस तरह से पेशेंट की जो है वो इलाज हो जाता है आफ्टर टेकिंग दिस मेडिकेशन। तो ये है उसका main mechanism of action. Simple आप यहाँ पे याद रख सकते हैं कि अल्बेंडाजोल क्या करता है, इनहिबिट करता है बीटा ट्यूबुलिन को, कि जो सबसे इम्पोर्टेंट है पॉलीमराइजेशन करके माइक्रोट्यूब्यूल के प्रोडक्शन के लिए। अब माइक्रोट्यूब्यूल क्या है? तो microtubule help to support the cell structure and act as a pathway to allow the movement, कि कोई भी हेलमिन्थ्स के जो सेल है या फिर हेलमिन्थ्स है उसके आगे further movement as well as उसके सेल के सपोर्ट के लिए उसके सेल का जो स्ट्रक्चर जो तैयार होता है वो सभी में हेल्प करता है। बट समझो कि माइक्रोट्यूब्यूल ही नहीं होगा तो आगे के सभी प्रोसेस जो है वो अटक जाती है, जिसके कारण हम कह सकते हैं कि ये माइक्रोट्यूब्यूल इनहिबिटर्स टाइप के हैं कि माइक्रोट्यूब्यूल के जो प्रोडक्शन है या फिर उसका जो पॉलीमराइजेशन होके बीटा ट्यूबुलिन के पॉलीमराइजेशन से माइक्रोट्यूब्यूल्स बनते हैं, उसके इफेक्ट जो है वो कम्प्लीटली कम कर देती है ये अल्बेंडाजोल। अब उसके SIDE EFFECTS भी कुछ है कि आप यहाँ पे देखो तो नोजिया एंड वॉमिटिंग जो है उसकी एक कॉमन साइड इफेक्ट है। तो यह फर्स्ट वाला देख सकते हैं नोजिया एंड वॉमिटिंग। फिर जो भी पेशेंट्स होते हैं कि समझे कि ओवरडोज में कई बार कोई यूज़ रहता है, लॉन्ग टाइम तक यूज़ करता है अल्बेंडाजोल, तो ये वाला जो सेकंड आप जो आप देख सकते हैं तो डिजीनेस जो है वो हो सकता है पर्सन्स को। फिर इंक्रीज हो सकते हैं लीवर एंजाइम किसी भी पर्सन के अंदर, लॉस ऑफ एपेटाइट की ये वाला आप देख सकते हैं कि खाना आपके सामने होने के बावजूद भी आपको खाने का मन नहीं होता, तो लॉस ऑफ एपेटाइट। फिर हेडेक रहता है आपके बॉडी के अंदर, headache as well as dizziness वगैरह रहता है कि ये जो डिजीनेस देख रहे हैं, हेडेक के जो कंडीशन है वो हो सकती है। फिर फीवर, हेडेक के साथ साथ फीवर होना कि पर्सन्स को फीवर वगैरह हो सकते हैं। एलोपेसिया के अंदर आप देखो कि ये जो बाल जो है वो काफ़ी निकल रहे हैं, तो जिसको हम कहते हैं कि एलोपेसिया हेयर फॉल जो हम कहते हैं, हेयर फॉल या फिर लॉस ऑफ हेयर, कि हेयर धीरे धीरे कम होना, लॉस ऑफ हेयर जो हम बात करते हैं ये वाले डायग्राम के अकॉर्डिंग टू वो, और जॉन्डिस, तो ये सब SIDE EFFECTS डेवलप होती है after taking the albendazole in a excessive dose. फिर उसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस हम देखें तो पेनसाइटोपेनिया मतलब कि a type of blood disorder with a decrease in all type of blood cell, कि चाहे आपके आरबीसीज है, आपके डब्ल्यूबीसीज है या फिर प्लेटलेट्स है, उनका जो काउंट है वो डिक्रीज होता है। तो ऐसे पेशेंट की जिनको पेनसाइटोपेनिया है वो यूज़ ना करें। तो कॉन्ट्राइंडिकेशंस मतलब कि डू नॉट यूज़, कॉन्ट्राइंडिकेशन का मतलब आपको हमेशा मैं ये बता दूं कि डू नॉट यूज़. तो कब यूज़ नहीं करना है, तो जब किसी को पेनसाइटोपेनिया है तो ऐसे लोग यूज़ ना करें जिनके आरबीसी, डब्ल्यूबीसी या फिर प्लेटलेट काउंट ऑलरेडी बहुत ही कम है।
तो यहाँ पे मैं काउंट लिख लेता हूँ जिससे आपको पता चलेगा कि आरबीसी, डब्ल्यूबीसी या फिर प्लेटलेट्स काउंट कम है, वो लोग इसको यूज़ ना करें। प्रेगनेंसी के दौरान उसको यूज़ नहीं करनी है, don't use during the pregnancy, तो एक दूसरा कॉन्ट्राइंडिकेशन है उसका। तीसरी कंडीशन है कि abnormal liver function test, because ये लीवर के ऊपर असर, असर कर सकता है, जिसके कारण जिनका ऑलरेडी लीवर फंक्शन टेस्ट एबनॉर्मल है ये लोग यूज़ ना करें। लीवर रिलेटेड प्रॉब्लम्स वाले पेशेंट्स भी इसको कम्प्लीटली अवॉइड करें। जिनको एनीमिया है, मतलब कि ऑलरेडी एच बी जो है वो डाउन है, एच बी डाउन होने का रीज़न होता है आर बी सी भी डाउन होना, कि जैसे हमने देखा कि पैनसाइटोपेनिया के अंदर जो रेड ब्लड सेल होते हैं वो कम होते हैं, ऐसे लोगों को ये यूज़ नहीं करनी चाहिए। Low blood counts due to the bone marrow failure, कि जिनके ब्लड काउंट्स ऑलरेडी कम है, बिकॉज ये मेडिकेशन की एक और साइड इफेक्ट है कि जैसे हमने प्रीवियस स्लाइड में देखा तो बोन मेरो फेलियर भी करा सकता है, और जिनके बोन मेरो ऑलरेडी ख़राब है तो वो लोग अल्बेंडाजोल को यूज़ ना करें। एंड नंबर छः, low level of type of white blood cell call neutrophils, कि जिनके अंदर न्यूट्रोफिल्स कम है वो भी यूज़ ना करें अल्बेंडाजोल को। तो ये है उसके अलग अलग कॉन्ट्राइंडिकेशंस। तो अब समझो कि इनमें से कोई भी कंडीशन है पेशेंट की तो उस वक्त अल्बेंडाजोल को यूज़ करना जो है वो प्रेफरेबल नहीं होता। इवन आप उसको समझो कि सिंगल DOSE देते हैं तो भी सिंगल DOSE को भी अवॉइड करने चाहिए ये सभी मेडिकल कंडीशंस के अंदर, बिकॉज उससे और ज़्यादा ये कंडीशंस ख़राब हो सकती है due to the side effects of a albendazoles. तो ये खास ध्यान रखिए। फिर बात करें तो which is alternative to albendazole, तो जो हमने ऑलरेडी स्टार्टिंग में ही मैंने आपको बताया था कि मेबेंडाजोल की जो एक और मेंबर है बेंजोइमिडाजोल क्लास के एंटी पैरासाइटिक एजेंट्स के जो एंथेलमेंटिक ड्रग ड्रग्स हम कहते हैं, तो वो हम सीखेंगे नेक्स्ट VIDEO LECTURE में कि अल्बेंडाजोल की तरह ही मेबेंडाजोल के ये ओरल सस्पेंशन अवेलेबल होते हैं, उसके टैबलेट्स भी अवेलेबल होती है। तो ये सभी के बारे में हम डिटेल स्टडी करेंगे नेक्स्ट VIDEO LECTURE के जो रहेगा स्पेशली मेबेंडाजोल के ऊपर। तो जो स्टूडेंट्स ने ये लेक्चर अटेंड किया है ज़रूर से मेबेंडाजोल वाला भी लेक्चर जो आप देखेंगे जिससे आपको प्रॉपर नॉलेज मिलेगा ये एंथेलमेंटिक मेडिसिन का। So thank you for getting this lecture. Lecture notes आपको PHARMAROCKS के ऐप ऊपर मिलेंगे। Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, ये वाला व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर है हमारा। Thank you for being 1 lakh family of PHARMAROCKS. Join कर सकते हैं हमें PHARMAROCKS के मोबाइल ऐप के ऊपर कि जहाँ पे आप एक्सेस कर पाओगे STUDY MATERIAL को, test series and VIDEO LECTURES। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करें, आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से डाउनलोड करें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So good luck and all the best.